नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. 26_december_2019 को सूर्य ग्रहण है और सूर्य ग्रहण का टाइम है 26 दिसंबर की सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर संतावन मिनट तक, कुल दो घंटे चालीस मिनट का ग्रहण है। सूर्य ग्रहण का सूतक बारह घंटे पहले लग जाता है, इसलिए 25 दिसंबर की शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट पर सूतक लग जाएगा। इस समय बहुत सारे काम हैं जो नहीं करना चाहिए। सूतक लगने के बाद ब्रह्मचर्य का पालन करें, नॉन वेज अल्कोहल से दूर रहें, जहाँ तक संभव हो सात्विक भोजन ग्रहण करें, यानी लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा वगैरह का यूज मत कीजिएगा। साथ ही ब्रह्मचर्य का तात्पर्य आप समझ गए होंगे। और ग्रहण लगने के बारह घंटे पहले सूतक लग जाता है, तो सूतक के पहले ही आपको तुलसी के पत्ते तोड़कर रख लेना है। सूतक लगने के बाद तुलसी के पत्ते मत तोड़िएगा, पेड़ के पास जो गिरे हुए हैं उसे उठाकर धोकर यूज कीजिए। आज हम आपको बताएंगे ग्रहण के समय कौन से मंत्र जप करना चाहिए ताकि जीवन में शुभ प्रभावों की वृद्धि हो और बुरे प्रभाव खत्म हो जाए। तमाम तरह के दोषों से आप सुरक्षित बने रहें। वैसे तो ग्रहण के समय बहुत तरह के मंत्र जपे जाते हैं और ऐसा ज्योतिष में कहा जाता है ग्रहण के समय अगर आप एक बार भी श्री हरि का नाम लेते हैं तो आपको उसका करोड़ गुना लाभ मिलता है। यानी दो घंटे चालीस मिनट में पता नहीं कितने बार हम नाम ले लेंगे और तमाम जो परेशानियां हैं उनसे सुरक्षित बने रहेंगे। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए बता दें कि जो प्रेग्नेंट वुमेन हैं उनके लिए खास ग्रहण के समय बहुत सावधानी से गुजारिएगा और घर में कांटा, चम्मच, चाकू, छुरी, कैंची, सुई धागा सब पहले से ही साइड करके रखिए। आपको छूना भी नहीं है, यूज करना तो दूर की बात है। हाँ, आप ग्रहण के समय वैसे तो नहीं खाना चाहिए, लेकिन अगर आपको लगता है कि दवाइयाँ टाइम पे लेनी है तो फिर कोई और आपको फल वगैरह देगा काट कर तो आप खा सकती हैं, पर खुद मत काटिएगा। तो चलिए अब हम आपको बता दें सूर्य ग्रहण के समय कौन सा मंत्र जप करें कि जीवन में धन की कमी कभी नहीं हो, आपका व्यापार बहुत अच्छे से चले, नौकरी में प्रमोशन हो, आपकी जॉब एकदम चकाचक सब कुछ होता रहे, जीवन में जो परेशानियां हैं वो समाप्त हो जाए। इसके लिए सूर्य ग्रहण के समय ये सामने स्क्रीन पर मंत्र है, ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का जप कीजिए। अपनी मर्जी के अनुसार आप जितना मन चाहे उतनी जप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा करने से धन की कमी आपको पूरे वर्ष नहीं होगी।
अब वैसे तो बहुत सारे मंत्र हैं, लेकिन आप इस मंत्र का जप कीजिए, धन की मुश्किलें दूर हो जाएगी। लेकिन कोई तांत्रिक मंत्र मत जप कीजिएगा, क्योंकि अगर जरा सा भी शब्दों का हेर फेर है, जितने भी मंत्र होते हैं ना, शब्दों का ही हेर फेर है और शब्दों का ही खेल है। जरा सा भी इधर उधर हो जाएगा तो कहीं अर्थ का अनर्थ ना हो जाए, इसलिए संभल कर जपिएगा। तांत्रिक मंत्र से दूर रहें, जहाँ तक संभव हो नमः शिवाय का जप करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र से बड़ा, नमः शिवाय मंत्र से बड़ा कोई मंत्र नहीं। तो हमने धन के लिए वो मंत्र आपको दिखा दिया। अब आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय जितना ज़्यादा जप कर सकते हैं जरूर कीजिए। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। धन्यवाद।